आज का हमारा स्टडी टॉपिक है shooting star candlestick pattern. Shooting star एक सिंगल candlestick pattern है। फर्स्ट हम शूटिंग स्टार कैंडल का formation और psychology को समझेंगे। लास्ट में हम शूटिंग स्टार को कैसे आप ट्रेड कर सकते हो उसका एक स्ट्रेटजी को भी देखेंगे। शूटिंग स्टार कैंडल का शेप टूटे हुए तारे जैसा दिखता है। इसका रियल बॉडी छोटा होता है। अपर शैडो रियल बॉडी से कम से कम दो गुना होना चाहिए। लोअर शैडो बहुत ही छोटा रहता है या फिर रहता ही नहीं है। रियल बॉडी का कलर रेड हो या ग्रीन हो ज़्यादा मायने नहीं रखता। आप अगर हमारा टेक्निकल एनालिसिस प्लेलिस्ट को शुरू से देख रहे हो तो आपको अभी लग रहा होगा ये तो इन्वर्टेड हैमर का शेप बन गया। तो मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि इन्वर्टेड हैमर और शूटिंग स्टार दोनों का शेप सेम ही है, लेकिन दोनों चार्ट के ऊपर अलग-अलग ट्रेंड में बनता है और ये दोनों का इंटरप्रिटेशन भी अलग है, जो अभी आपको पता चल जाएगा। शूटिंग स्टार कैंडल का प्रीवियस कुछ सेशन अप ट्रेंड में होना चाहिए तो ही ये एक शूटिंग स्टार पैटर्न माना जाएगा और ये एक बेयरिश रिवर्सल पैटर्न है। मतलब चार्ट में इस तरह formation बनने के बाद एक्सपेक्ट किया जाता है कि प्राइस यहाँ से नीचे गिरेगा और इस तरह एक्सपेक्ट करने का पीछे जो psychology है वो है प्राइस कुछ सेशन अप ट्रेंड में रहा, इस दौरान बायर प्राइस के ऊपर फुल्ली कंट्रोल रखा और ये कैंडल ओपन होते ही बायर्स ने प्राइस को और ऊपर लेके चला जाता है, लेकिन कैंडल क्लोज होने से पहले ही सेलर्स ने प्राइस को फिर से नीचे लेके आ जाता है और ये ओपन प्राइस के आसपास क्लोज हो गया। इसका मतलब कुछ सेशन बायर्स ने प्राइस के ऊपर जो कंट्रोल रखा था, इस तरह कैंडल formation होने के बाद पता चल जाता है कि सेलर्स भी अभी एक्टिव हो चुका है, लेकिन बायर्स ने अभी भी पूरी तरह कंट्रोल खोया नहीं है क्योंकि प्राइस अभी भी हायर हाई बना रहा है और सेलर्स ने भी पूरी तरह प्राइस के ऊपर कंट्रोल नहीं कर पाया। तो ऐसा सिचुएशन में इस पैटर्न को किस तरह ट्रेड करने पर ट्रेड सही जाने का चांस ज्यादा होगा अभी वो हम देखेंगे, क्योंकि ये एक बेयरिश रिवर्सल पैटर्न है तो आपको यहाँ से शॉर्ट सेल करने का अपॉर्चुनिटी ढूंढना है। तो इसके लिए जो जो क्राइटेरिया देखना होगा वो है फर्स्ट, शूटिंग स्टार कैंडल का प्रीवियस कुछ सेशन अप ट्रेंड में होना चाहिए। सेकेंड, शूटिंग स्टार कैंडल का हाई प्रीवियस थ्री कैंडल का हाई से ऊपर होना चाहिए। थर्ड, कंफर्मेशन के लिए next candle shooting star candle का लो के नीचे क्लोज होना चाहिए। फोर्थ, शूटिंग स्टार कैंडल का वॉल्यूम नॉर्मल से ज्यादा होना चाहिए। और फिफ्थ नंबर का क्राइटेरिया अभी जो मैं आपको बताऊंगा वो सिर्फ इंट्राडे चार्ट के लिए एप्लीकेबल होगा। इसमें आपको देखना है शूटिंग स्टार कैंडल का हाई उस दिन का हाई प्राइस होना चाहिए और ये फाइव मिनट कैंडल में ज़्यादा अच्छा काम करता है। तो इस तरह कॉम्बिनेशन के साथ आप अगर इस पैटर्न को ट्रेड करेंगे तो आपका ट्रेड सही जाने का चांस बढ़ जाएगा। तो इसमें एंट्री, एग्जिट और स्टॉप लॉस पॉइंट को देखने से पहले ट्रेडिंग क्राइटेरिया को एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। फर्स्ट, शूटिंग स्टार कैंडल का प्रीवियस कुछ सेशन अप ट्रेंड में होना चाहिए। सेकेंड, शूटिंग स्टार कैंडल का हाई प्रीवियस थ्री कैंडल का हाई से ऊपर होना चाहिए। थर्ड, कंफर्मेशन के लिए next candle shooting star candle का लो के नीचे क्लोज होना चाहिए।
फोर्थ, शूटिंग स्टार कैंडल का वॉल्यूम नॉर्मल से ज़्यादा होना चाहिए। फिफ्थ, जो सिर्फ इंट्राडे के लिए एप्लीकेबल है, इसमें आपको देखना है शूटिंग स्टार कैंडल का हाई उस दिन का हाई प्राइस होना चाहिए और इसमें आपका एंट्री बनता है कंफर्मेशन कैंडल का क्लोज के आसपास। आपका स्टॉप लॉस होगा शूटिंग स्टार कैंडल का हाई पॉइंट पर और आप एग्जिट कर जाएंगे नेक्स्ट कोई सपोर्ट एरिया पे। ट्रेड लेने से पहले आप देख लेना आपका risk to reward at least one is to two हो रहा है क्या नहीं। इससे भी कम होगा तो उस ट्रेड को इग्नोर कर देना ही अच्छा है। वीडियो को यहीं पे समाप्त करूंगा। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कर देना और आप अगर बिल्कुल बिगिनर्स हो, Stock Market के बारे में आपको ज़्यादा कुछ पता नहीं है, तो आप हमारा चैनल में आके प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए, वहाँ पे आपको basic videos of share market नाम का एक प्लेलिस्ट मिलेगा। उस प्लेलिस्ट को आप पूरा देख लीजिए, आपका Stock Market का हर एक बेसिक कंसेप्ट पूरा क्लियर हो जाएगा। और इसी तरह कंटेंट पाने के लिए आप हमारा चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। And thank you very much for watching this video.